हेलो दोस्तों, आप सबका स्वागत है Unique Love Tips चैनल पर। और अगर आप पहली बार चैनल को विजिट कर रहे हो तो सब्सक्राइब कर लो चैनल को और बेल आइकन को भी ऑल पे कर दो। और अगर आपको मेरे साथ पर्सनली कॉल पे बात करनी है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज करो, वहाँ पे आपको सारे कॉलिंग से रिलेटेड डिटेल्स मिल जाएंगे। और ये एक पेड कॉल होगा और कॉलिंग के चार्जेस भी मैं वहाँ पे बता दूँगी। और इंस्टाग्राम का जो लिंक है वो मैंने डिस्क्रिप्शन में दे के रखा है।
दोस्तों, मैंने ऐसे बहुत सारे रिलेशन देखे हैं ना जो खाली इरिटेशन की वजह से ख़त्म हो चुकी है, क्योंकि एक हर चीज़ का लिमिट होता है। अगर आप किसी चीज़ का लिमिट क्रॉस कर दोगे तो वो चीज़ तो नहीं ठीक रह सकता ना। तो ऐसा मैंने बहुत लोगों को देखा है और बहुत लोग मुझे ना कॉल्स पे बोलते हैं, पेड कॉल्स जो होते हैं, मैसेजेस पे बोलते हैं कि मैडम मुझे पता है मैं ना उसको Irritate करती हूँ, लेकिन उसके बाद भी मैं करती हूँ क्योंकि मेरे से रहा नहीं जाता, मैं नहीं रह पाती हूँ या नहीं रह पाता हूँ, क्या करूँ, मुझे उसकी याद आता है, क्या करूँ मतलब क्या है यार, क्या करूँ मतलब क्या है। आपको अपने इमोशन पे कंट्रोल नहीं है, इसका मतलब यही है। इमोशन पे कंट्रोल करो। कुछ भी चीज़ अच्छा नहीं होता ज़्यादा, चाहे इमोशन हो, चाहे फीलिंग्स हो, चाहे प्यार हो, कुछ भी हो, हद से ज़्यादा कुछ भी चीज़ किसी भी इंसान को हज़म नहीं होता है, ठीक है। और ये इरिटेटिंग जो नेचर है ना, बहुत ही ज़्यादा ख़तरनाक होता है। इससे लोग सच में सच में पागल हो जाते हैं। लोग सच में ऐसे लोगों को Irritate जो करते हैं ना, ऐसे लोगों को अवॉइड करना पसंद करते हैं यार। मैं खुद करूँगी, आप खुद करोगे, ठीक है। जैसे कि मान लो आपके पार्टनर ने आपको कहा कि दो मिनट रुक जाओ, मैं तुम्हें कॉल बैक करता हूँ या करती हूँ, लेकिन आप क्या करोगे, दो मिनट तो क्या दो सेकेंड भी नहीं रुकोगे, धड़ाधड़ कॉल करने लगते हो, धड़ाधड़ मैसेजेस करने लगते हो, हाँ क्या है, इतना क्यों बिज़ी हो, ये हो वो हो, मुझे टाइम नहीं दे रहे हो, मुझे मुझसे बात नहीं कर रहे हो, हाँ किसी और के लिए टाइम है, बहुत सारी बातें। तो ऐसे मत किया करो यार। अगर वो जेन्युइनली बिज़ी है कहीं तो उसको टाइम दो। नॉर्मली ऐसे सिचुएशन में आपको कैसे डील करना चाहिए? अगर कोई आपको बोला है कि मैं दो मिनट में तुम्हें कॉल करता हूँ या कॉल करती हूँ, तो आपको वहाँ पे क्या करना चाहिए? आपको वहाँ पे रुकना चाहिए। दो मिनट के आपको वहाँ पे दो दिन भी रुकना पड़े तो रुको। अगर आप ये करते हो तो आपका एक वैल्यू जो है गेन होता है उसमें। लेकिन हमको दो मिनट तो क्या दो सेकेंड भी हम नहीं रुकते, हम धड़ाधड़ हाँ दो मिनट बोल के कहाँ गायब हो गए, कहाँ चले गए, हो गया बस तुम्हारा बात, ये वो। तो ये सब मत करो, इसे ये सब करके आपको कुछ नहीं मिलेगा। ये सब करके अपना जो एक इज्जत है ना उसको खो दोगे पार्टनर के सामने, और ऑलरेडी खो चुके हो तभी इस वीडियो को देख रहे हो, है ना। तो ऐसा बचपना मत करिए, ऐसे करके इमेच्योर की तरह बिहेव मत करिए। अगर वो बोल रहा है या फिर बोल रही है कि मैं करती हूँ कॉल, करता हूँ कॉल, तो वेट करो।
आगे से नहीं करना है आपको कॉल मैसेजेस। हद से ज़्यादा प्यार दिखाने का, हद से ज़्यादा केयर दिखाने की आपको कोई ज़रूरत नहीं है। I love you, I miss you, ये निब्बा निब्बी वाला जो काम करते हो ना, ये सब बंद करो। बी अ मैच्योर पर्सन, ठीक है। ना को सुनने की आदत डलवा लो अपने आप को, ना बोलने की भी आदत डाल लो खुद से। हर चीज़ पार्टनर जो कह रहा है उसको सुनने की ज़रूरत नहीं है, हर चीज़ आप जो कह रहे हो उसको भी पार्टनर को सुनने, सुनना ही होगा, ऐसा मत अपने दिमाग में ख्यालात पालो। हो सकता है कि कुछ चीज़ों के लिए वो भी आपको ना कहें और ये भी मुमकिन करो कि हाँ मैं भी कुछ चीज़ों के लिए उसको ना कह सकता हूँ या ना कह सकती हूँ। ज़रूरी नहीं है कि हर चीज़ के लिए हाँ ही कहे यार आपको वो या फिर आप उसको, ठीक है। ना सुनने की आदत आपको भी डालना होगा, ना कहने की भी आदत आपको डालना है खुद से। ना कहो भी ना सुनो भी, तभी जाके रिलेशनशिप का जो बैलेंस है वो सही रहता है। लेकिन आप क्या करते हो, हद से ज़्यादा कॉल्स कर दोगे, दस कॉल, पंद्रह मैसेज, बीस मिस कॉल, ये सब मत करो। ये सब कर कर के कर कर के ऐसा सिचुएशन आ गया है कि वो आपसे Irritate हो गया, आपका पार्टनर आपको फुल्ली इग्नोर करता है या इग्नोर करती है। आपके कॉल्स मैसेज देख के उसको इरिटेशन होता है, अरे यार फिर से कॉल आ गया इसका, अरे फिर से मैसेजेस आ गया, ऐसा होता है उसका रिएक्शन। तो मत करो ऐसा। पहले जब आपका कॉल्स या मैसेजेस आता था ना उसके फ़ोन पे, तो सबसे पहले वो आपको कॉल करना ज़रूरी समझता था या ज़रूरी समझती थी, लेकिन वही इंसान आज आपका कॉल मैसेज देख के Irritate हो जाता है। क्यों ऐसा सिचुएशन कैसे होता है? क्योंकि आप ही वो इंसान हो जिसने ऐसा सिचुएशन क्रिएट कर दिया। तो मत करो, ठीक है। धीरे धीरे अपने इमोशन को कंट्रोल करो, कॉल्स मैसेजेस करना कम करो। वो जो इंसान है जो Irritate हो गया, धीरे धीरे उसका इरिटेशन कम होगा। जैसे ही उसका इरिटेशन कम होगा वो आपके पास आना ज़रूरी समझेगा या ज़रूरी समझेगी, ठीक है।
I hope दोस्तों आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा और वीडियो अगर पसंद आए तो प्लीज़ यार वीडियो को एक लाइक ज़रूर करना और चैनल को भी सब्सक्राइब करना अगर चैनल पे नए हो तो, और जितना हो सके वीडियो को शेयर कर देना। Thank you.